वैकिसाम नितार राकेश टिकेट ने इंडिया नूस से कहा कि अगर रास्ता खोलेगा तो हम दिल्ली की तरफ जाएंगे और दिल्ली में खेती करेंगे हाला कि उन्होंने कहा कि रास्ता दिल्ली पुलिस ने नहीं खोल रही है टीकरी बॉर्डर पर भी उन्होंने कहा कि रास्ता खुलेगा तो आगे की रणनीती तैह होगी हमारे साथ इस समय राकेश टिकेश साब मौझूद है क्या वाकई जो रास्ता है वो खाली कराया जा रहा है वो सीधे मुन से पूल लेते हैं दिल्ली पुलिस ने बैरिकेट हटा दी क्या कहना आप का अटा रहे हैं इस तरह की जानकरीमा बट जाएगी जब बताई और यह यह टीग हो गया वेख रेक में यह ठीक रहे जाए गार आमको रोका का वही विगज़ा कोटर परलेमेंट बराबर बराबर बरी तो है आँ देख भी लेंगे वकिलू की देख रहें कि मैं जाना चा क्योंकि मंडी एक अस्थल थे मंडी तो दिल दिरे खतम हो रही हमको यह उम्मेद लगें कि पारलेमेंट की जो नहीं दिली का चेतर है महाँ पे धानकी यहों की मक्का बाजरा इसकी फसल ठीक भी कि जागी वहां वहां जाने कि तेक्टर सो लेका जांगे फिर हम करेंगे सल मेडिया पर अभी तुरंत एक मैं देख रहा था कि तमाम चीज चल रहे हैं कि गाजीपूर बॉर्डर खाली हो गया तो आप थोड़ा एक्प्लेंट कर दिए कि गाजीपूर बॉर्डर तो पिछले 11 में इंदे से कह रहे हैं जो बैरिकेड हटाए जा रहे हैं उसको कैसे द अगर अब हमने रास्ता बंद नहीं किया रास्ता दिल्ली पुलिस ने बंद किया अब वही बैरिकेड हटा भी रहे हैं तो अब रणीती क्या है इसको लिए अभी रणीती पहले क्यों बतावे जब करेंगे पहले दून्दू चाल एक ही बार चल देगए गया थी पहले पह पहले हटा लेन दो अगला बता थेंगे प्यारों ने जानकारी दे दिल्ली पुलिस के कि वह बता रहे हैं तो आगे की रंडीती क्या है और जब भट जागा तो आगे की बता देंगे अट तो जान दो पहले है तो राकेश चिकेस आपको आप यहां सुन रहे थे उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस अगर बैरिकेड हटाती है तो आगे की रंडीती उसके बात तयार होगी हलाकि उन्होंने अंत में यह भी कहा कि बैरिकेड हटेंगे तो किसान दिल्ली की तरफ जाएंगे गाजीपूर बॉर्डर पर किसान करांती गेट से जतिन गोस्वामी इंडिय किसान दिल्ली करता हो.